तो यह आप देख सकते हैं पीछे का नजरा कितना बहतरी नेस फ्रेंड अभी आपको हम यह रियर चेंगा से लिखाएंगे तो देख सकते हैं कितना अच्छा बहतरीन हरा भरा जंगल है यहां पे घुमने का अलग ही मजा कुछ और है यह देख सकते हैं यह देख सकते फ्रेंड यह देख सकते फ्रेंड गाओं में घुमने का मजा ही कुछ और है अभी हम आपको करम दा पूल भी दिखाएंगे जो की जामतरा जिला में ही पड़ता है वो हम आयते कुछ काम से तो सोचे एक ब्लॉग बना लेते हैं देख सकते हैं यहां पे छोटा स नाला बना हुआ है कि दर देख सकते हैं है कि रश्ता खाफी खराब है इदर देख सकते हैं है यह जैसा की आप देख रहे हैं हम वहां से निकल चुके हैं और अभी हम करम दा भीच के पास जाएंगे और आप सब को भी करम दा पूल दिखाएंगे तो ब्लॉग पर बने रहेगेगा ब्लॉग काफी मज़दा रहने वाली फ्रेंट थैंक्यू है गाइस फानली हम करम दा हाथ सीव मंदिर आ चुके हैं आप देख सकते हैं पीछे यह सीव मंदिर है यहां पे साधी भी होता है और सावन महिना में काफी भील होता है और जनवरी में यहां मेला भी लगता है तो आप देखते हैं इसके जो रस्ता गया बगल से वो सिधे करम दाना दी जाएंगे तो अभी हम नदी जाएंगे और आपको नदी भी दिखाएंगे और पानी काफी है अभी हम निच्छे की और नहीं जाएंगे क्योंकि उधर अलाव नहीं है और इथर आपको जूम करके हम दिखाते हैं पानी का बहाँ पानी का आवाज भी आ रहा है बहाँ का और अभी हम आपको ब्रीज सामने से दिखाएंगे और देख सकते हैं यह ब्रीज के हम सामने आ चुके हैं और यहां से आपको पानी भी दिखाएंगे फ्रेंड इदर एक पेड़ है पीपल का और यह जो बना हुआ है यहां पे आदमी लोग रहते हैं तो पानी देख सब्सक्राइब और यह धनवाद और जामतारा के बिचो बीच है और यह जो बराकर नदी है यह आधा जामतारा और आधा धनवाद में आता है मान के चलिए कि यह यह धन्वाद और जामतड़ा के सीमा पर है यह पानली फ्रेंड व्लोग को यह प्रेंड करेंगे और वीडियो को कैसा लगा है कमन्ट करके जरूर बताईगा चेनल में नए तो सब्सक्राब जरूर कीजेगा एसे ही प्यार देते रहेजेगा तो मिलते हैं आक्ट व्लोग पर तब तक की लिए जय हिन जय भारत तो